दोस्तों, आज की इस वीडियो में HSC group D की waiting list के बारे में हम बात करने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए रहने वाली है क्योंकि group d की waiting list से रिलेटेड हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर हम बात करेंगे। सो वीडियो को एंड तक आपको जरूर देखना है। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम ऑफिशियल डेटा की बात करते हैं कि as per official data group D के कितने जो पद हैं वो ऑलरेडी भरे जा चुके हैं। सो आप सभी लोग जानते हो सबसे पहली लिस्ट जो है दस हज़ार नौ सौ सत्तानवे की निकाली गई, उसके बाद लगभग सैंतीस सौ की एक लिस्ट निकाली गई और थर्ड जो लिस्ट थी वो छब्बीस सत्तानवे की निकाली गई। अगर मैं इन सभी पदों को जोड़ देता हूं तो लगभग सत्रह हज़ार तीन सौ चौरानवे पदों के ऊपर ऑलरेडी लिस्ट निकल चुकी है, यानी कि एज पर डेटा सत्रह हज़ार तीन सौ चौरानवे या फिर राउंड फिगर में सत्रह हज़ार चार सौ जो पद है वो ऑलरेडी यहां पर क्या हो चुके हैं, आपके फिल्ड हो चुके हैं एज पर डेटा यहां पर। ठीक है, अब ये वो है जो पेपर के अंदर या फिर डॉक्यूमेंट्स के अंदर ये माना जा रहा है कि भाई इतने पद जो हैं वो हम ऑलरेडी फिल कर चुके हैं। अब यहां पर बात आ रही है waiting list की। अब waiting list कौन से पदों की आएगी? इन टोटल में से जो बच्चे हैं उनमें से कितने बच्चों ने रिजाइन दिया है group d के पद से, कितनी जो सीटें हैं वो यहाँ पर वैकेंट रह गई है, उन सबको मिलाकर जो टोटल सीटें यहाँ पर बच गई हैं उनकी waiting list निकालने की यहाँ पर मांग जो है वो की जा रही है। अब सवाल उठता है कि कितने बच्चों ने रिजाइन दिया है और कितनी सीटें जो हैं वो यहाँ पर वैकेंट रह गई है। तो देखिए, अभी अगर हम सभी, अ, जो है डेटा को कलेक्ट करते हैं तो इंफॉर्मेशन ये निकल कर आ रही है कि लगभग, लगभग पाँच हजार प्लस जो है वो रिजाइन्स आ चुके हैं। और अगर वैकेंट की बात करते हैं तो लगभग आप मानकर चलिए चार हजार के आसपास जो सीटें हैं वो आपकी यहाँ पर वैकेंट है। सो अगर मैं बात यहाँ पर करता हूँ कि कितनी सीटें जो हैं अभी group d की खाली हैं जिन पर waiting list आ चक-, सकती है, तो लगभग आप मानकर चलिए दस हजार का तो डेटा मैं आपको बता ही रहा हूँ, लेकिन हो सकता है कि ये जो डेटा है ये दस हज़ार प्लस भी यहाँ पर जा सकता है। ठीक है, सो अभी जो waiting list की बात चल रही है, अभी जो waiting list की बात चल रही है वो किस पे चल रही है? नौ से दस हज़ार की जो, अ, सीटें ब-, बच गई हैं आपकी, उनके ऊपर waiting list निकालने की यहाँ पर बात चल रही है। ठीक है, अब यहाँ पर waiting list को लेकर भी बहुत सारे सवाल सामने आ रहे हैं कि भाई जो waiting list है वो कैसे निकाली जाएगी, कब निकाली जाएगी, कौन से पदों पे निकाली जाएगी, क्या न्यू सीटी के अंदर ऐड किए जाएंगे या इसी सीटी के अंदर निकाली जाएंगी। बहुत सारे जो सवाल है ना वो आपके दिमाग में चल रहे होंगे और सबके जवाब भी आपको इस वीडियो के अंदर मैं देने वाला हूं। सो सबसे पहला जो सवाल आपके दिमाग में चल रहा होगा कि जो waiting list है क्या वो सभी एक साथ दस हज़ार या दस हज़ार पदों की एक साथ निकाली जाएगी, या फिर जो रिजाइन दे दिया उनकी निकाली जाएगी, या फिर जो सीट्स वैकेंट है उनकी निकाली जाएगी, या फिर टुकड़ों के अंदर जो आपकी waiting list है वो यहाँ पर निकाली जाएगी। तो देखिए अब यहाँ पर जो है ना बहुत तरह की चीज़ें बन रही हैं कि भाई आपका जो सीट है पाँच हज़ार प्लस है इन पर भी निकल सकती है, या फिर जो चार हज़ार है इन पर भी निकल सकती है, हो सकता है कि आपकी टोटल के ऊपर भी निकल जाए, या फिर हो सकता है कि आपकी कुछ सीटें जो हैं ये वाली ऊपर रिजाइन वाली सीटें हैं या वेकेंट वाली जो सीटें हैं इनको न्यू सीटी के अंदर डाल दिया जाए और बाकी जो कुछ सीटें उनके ऊपर जो है आपकी जो waiting list है वो यहाँ पर निकाल दी जाए। लेकिन सबसे अच्छा तरीका अगर यहाँ पर होगा वो ये होगा कि गवर्नमेंट जो ये सीटें हैं नौ से दस हज़ार जो सीटें हैं इनके ऊपर waiting list एक साथ यहाँ पर निकाले, ताकि इसका जो फायदा है वो जो प्रीवियस सीईटी वाले बच्चे थे जिन्होंने मेहनत की है, हार्ड वर्क यहाँ पर किया, बट भाई अब यहाँ पर आप कोई पॉइंटों में रह गया, कोई एक नंबर में रह गया, तो आपको ये नहीं कहना चाहिए कि यार वो रह गया तो उनके लिए क्या ये नई सीटी में ऐड करो। जो बच्चों ने हार्डवर्क किया है, ठीक है, मान लो cut off गई, सपोज एग्जांपल मैं बता रहा हूं बेहतर गई, ठीक है, और किसी बच्चे के इकहत्तर पॉइंट अस्सी नंबर आ गए, अब वो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स की वजह से रह गया, ठीक है, या फिर बेहतर वक्त किसी के नंबर गए और उसके यहाँ पर सत्तर नंबर आ गए, अब यहाँ पर यार उसने हार्डवर्क किया है, उसने मेहनत की है, तो उसको इस सीईटी का जो फल है या इस सीईटी का जो पूरा का पूरा बेनिफिट है वो उसको मिलना चाहिए। और जो नए कैंडिडेट्स आ रहे हैं वो अलग तरीके से मेहनत करो, अलग सीईटी में अपना हार्डवर्क करो और वहां पर जो वैकेंसी आ रही है उनके लिए तुम हार्डवर्क करके वहां पर अपनी सीट को फाइनल करो, ठीक है। सो मेरा ये मानना है, अगर मैं आगे अपनी बात को पहुंचाता हूं तो मैं यही बात पहुंचाऊंगा कि भाई जितनी भी ये नौ दस हजार प्लस जो वैकेंसीज है, जो शायद दस हजार प्लस भी जाएंगी, अब कैसे जाएंगी वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इनके ऊपर waiting list निकालनी चाहिए ताकि जिन भी बच्चों के नंबर कुछ कम रह गए हैं, जो थोड़ी बहुत वजह से अगर जॉब की वजह से नहीं मिल पाई नंबरों की वजह से, उनको यहाँ पर बेनिफिट मिल जाए, ठीक है। सो हमारा यही प्रयास है, मेरा ये अपना प्रयास है, बाकी किसी का क्या प्रयास है मुझे नहीं पता। मैं तो आपकी तरफ यही बोलूंगा कि इन दस हज़ार प्लस पदों के ऊपर जो वैकेंसी है, जो सॉरी waiting list है वो निकाली जानी चाहिए, एक साथ निकाली जानी चाहिए, जो है टुकड़ों में नहीं निकाली जानी चाहिए। नई सीटी के लिए जो नए पद हैं वो आप निकालो, लेकिन ये जो पद बचे हुए हैं इनके ऊपर इसी सीटी के अंदर waiting list जारी होनी चाहिए, ठीक है। अब दूसरा बड़ा सवाल है कि आपको इनके साथ ही एक पोर्टल भी ओपन करना चाहिए, ठीक है। ये मुझे एक मेरा पर्सनली सजेशंस है, एक पोर्टल ओपन करो कि ग्रुप डी को आप येस और नो का पोर्टल ओपन करवाओ। उससे क्या होगा कि आपको ग्रुप डी चाहिए नहीं चाहिए उसका जब आप पोर्टल ओपन करेंगे और उसमें येस नो को जब प्रेफरेंस आप डाल देंगे तो उसके बाद और ज़्यादा पद निकल कर आपके यहाँ पर आ जाएंगे, क्योंकि अभी तो आपको पता ही नहीं है। लेकिन जब पोर्टल आएगा तो जिसको नहीं है, जिसको जरूरत नहीं है वो यस डालो, जिसको चाहिए, जिसको नहीं चाहिए वो यहाँ पर नो डाले, और उसके बाद जो निकलता है उसके ऊपर भी यहाँ पर आपकी जो waiting list है ये निकालनी चाहिए। तो दो चीजें होनी चाहिए, एक प्रेफरेंस पोर्टल येस नो का ओपन होना चाहिए दूसरा जो waiting list है वो अप्रोक्स जो है वो यहाँ पर दस हज़ार प्लस जो वैकेंसीज है, नौ दस हज़ार जो है, इनके ऊपर एक साथ यहाँ पर आनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर आगे आगे रेशो और बढ़ता है तो देखते हैं कि और ज़्यादा आती है और कितनी सीटें आपकी बढ़ती है, लेकिन जहाँ तक मुझे आइडिया है दस हज़ार या दस हज़ार प्लस सीटें तो आपके लिए रहने वाली हैं। और सरकार को आप सभी के हित में सोचते हुए जो आपकी ये waiting list है जल्दी से जल्दी यहाँ पर जारी करनी चाहिए। अब अगर हम बात करते हैं कि waiting list आपकी कब तक आ सकती है, सो पूरी पूरी ये संभावना है कि दिवाली के लिए बहुत सारे बच्चे वेट कर रहे होंगे कि दिवाली पे तोहफा मिल जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता दिवाली के ऊपर जो है ये तोहफा आपको दिया जाएगा। बट हाँ, क्योंकि अभी बहुत सारी चीज़ें होंगी, अगर आप पोर्टल्स वगैरह भी अगर कोई सुनता है हमारी आवाज़ और वो रखता है या और भी चीज़ें रखता है तो थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन लिस्ट जो है वो कन्फर्म आएगी ऐसा मुझे लग रहा है आपका। और दिवाली के बाद मुझे लग रहा है नवंबर एंड के अंदर जो न्यू सीटी आने वाला है उससे पहले, वो दिसंबर के अंदर आएगा, नवंबर नवंबर एंड के अंदर या लास्ट जो वीक है उसके अंदर आपकी जो लिस्ट है, waiting list है, ये आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। ये पूरी पूरी यहाँ पर आपकी संभावनाएं बन रही हैं और यही पूरा पूरा हमारा प्रयास है। दस हज़ार प्लस जो वैकेंसीज हैं इनके ऊपर एक साथ वैकेंसी के ऊपर waiting list आनी चाहिए ताकि जो बच्चे हैं उनको बेनिफिट मिले। अब अगर मैं cut off की यहाँ पर बात करता हूँ तो आप मानकर चलिए अगर दस हज़ार प्लस जाती है तो चार से पाँच नंबर, ठीक है, अगर मैं मानता हूं तो आप मान के चलिए तीन से आप पांच नंबर के बीच में। अब मैं ये नहीं कह रहा कि पांच वाला होगा या कुछ होगा, लेकिन हाँ तीन नंबर वाला हो सकता है, साढ़े तीन वाला हो सकता है, उसके बाद जो है इससे कम वाले तो हो ही जाएंगे, लेकिन तीन से पाँच वाले भी, या फिर आप बोल सकते हैं एक से पाँच के बीच में जो है आपकी cut off down जा सकती है, यानी इतने नंबर वालों तक का भी सिलेक्शन हो सकता है, क्योंकि अब दो एक नंबर वाला, दो नंबर वाला ये तो इजीली आ ही जाएंगे, लेकिन जिनके तीन हैं, साढ़े तीन बन रहे हैं कई जगह, कई किसी के हो सकते हैं चार पर भी नंबर आ जाए, तो मुझे जहां तक लग रहा है कि चार नंबर तक का भी जो है आपको जितना ये बढ़ेगा उतना ही ज़्यादा आपको यहाँ पर बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। सो देखते हैं अभी क्या होगा क्या नहीं होगा, बट न्यू सीटी की तैयारी आप जरूर रखना, ताकि अगर इसके अंदर थोड़ा सा डिले होता है या जो भी चीज़ें होती हैं तो आप न्यू सीटी के लिए भी अपना अच्छा स्कोर कर सकें, ठीक है। बाकी नवंबर एंड तक आप वेट करो, जल्दी आपके लिए waiting list आएगी। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि यार जितनी ज़्यादा शेयर होगी उतनी ज़्यादा ये हाईलाइट होगी, उतनी ज़्यादा बच्चों को पता लगेगी और आपकी जो बात है वो भी आगे तक पहुंच पाएगी, ठीक है। सो साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आपके लिए ऐसी वीडियो मैं लेकर आता रहता हूँ। सो मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, नमस्कार।